सत श्री अकाल, welcome to Bluebird Overseas. मैं हूं Jitendra Singh. आज हम जो आपसे बात डिस्कस करने वाले हैं वो है Canada tourist visa के बारे में कि Canada tourist visa का जो प्रोसेस है वो कैसा है आज की डेट में और कितना फास्ट है। हम बात करें यदि आज की डेट में तो Canada tourist visa का प्रोसेस काफ़ी फास्ट हो चुका है पहले से, और जो प्रोसेस टाइम है वो बहुत ही फास्ट है और बड़ी क्विकली रिजल्ट आ रहे हैं। आज की डेट में आप फाइल लॉन्च करते हैं तो फाइल लॉन्च करने के कुछ ही टाइम के बाद आपको बायोमेट्रिक लेटर मिल जाता है, और बायोमेट्रिक लेटर आने का जो टाइम पीरियड है वो with in 24 our to 48 our है। आपको 24 घंटे के अंदर वो बायोमेट्रिक लेटर मिल जाता है और मैक्सिमम टाइम लगेगा तो 48 आवर लगेगा, बट 90% केस के अंदर अंदर बायोमेट्रिक लेटर जो है वो विद इन 24 our आपके पास आ जाएगा। तो 24 आवर के अंदर आपके पास बायोमेट्रिक लेटर आ जाते हैं, तो उसके बाद जो आप अपॉइंटमेंट लेनी है तो वो अपॉइंटमेंट जब आप लेने जाएंगे तो वो आपको विद इन 7 डेज़ की मिल जाती है। डिपेंड करता है कि आपकी लोकेशन क्या है जहाँ पे आप बायोमेट्रिक देने जा रहे हैं, तो बायोमेट्रिक की लोकेशन पे डिपेंड करेगा। बायोमेट्रिक की लोकेशन के अकॉर्डिंग यदि हम बात करें तो आज की डेट में दिल्ली में, चंडीगढ़ में, और यदि हम मुंबई या बेंगलुरु की बात भी करें तो विद इन 7 डेज़ के अंदर अंदर आपको बायोमेट्रिक की डेट मिल जाती है और आप अपना प्रोसेस जो है वो काफ़ी आपका फास्ट हो जाता है। जिस दिन आप बायोमेट्रिक करवा लेते हैं, बायोमेट्रिक होने के बाद वही वीज़ा रिज़ल्ट जो है वो विद इन आपको 7 to 8 days के बीच में मिलने के चांस है, और मैक्सिमम बात करें तो 15 डेज़ के अंदर आपको रिज़ल्ट मिल जाता है। यदि आपका ऑलरेडी पहले रिफ्यूज़ है और आप बायोमेट्रिक दिए हुए हैं तो आपका यही रिज़ल्ट जो है विद इन 10 डेज़ के अंदर आ जाता है। तो काफ़ी ऐसे एप्लीकेंट हैं जिनकी हम बात करें कि जिनका हमने लास्ट टाइम के बीच में जो वीज़ा प्रोसेस किए और उनका जो हमने प्रोसेस करने के बाद रिज़ल्ट पे टाइम पीरियड देखा है वो विद इन 15 डेज़ के अंदर अंदर कंप्लीट हो रहा है और मैक्सिमम डेज़ लग रहे हैं तो 20 डेज़ लग रहे हैं। कोई कोई केस आज की डेट में ऐसा है जो पुरानी फाइल्स लगी हुई हैं, केस पेंडिंग है, बट जो न्यू फाइल्स लग रही हैं उनके रिजल्ट टाइम पे आ रहे हैं और जल्दी आ रहे हैं। आपने भी कनाडा का टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करना है तो आपके लिए ये एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि आज की डेट में आप फाइल अपनी लॉन्च करते हैं तो आपको जल्दी ही इसके रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। तो कनाडा की बायोमेट्रिक की यही अपडेट है, कनाडा के प्रोसेस टाइम की यही अपडेट है कि आज की डेट में आप फाइल करते हो तो आपको जल्दी वीज़ा मिलने के चांस है और रिज़ल्ट भी पहले से काफ़ी पॉजिटिव है। और इसके साथ साथ जो आपको फाइलिंग करनी है उसमें ध्यान देना कि फाइलिंग आपकी सही हो और उसमें कोई मिस्टेक्स ना हो और आपकी फ़ाइल बिल्कुल सही तरीके से वीज़ा अफसर के पास पहुंचे। यदि आपकी फ़ाइल सही तरीके से वीज़ा अफसर के पास पहुंचती है और आपका रिज़ल्ट जो है वो पॉजिटिव रहता है तो आपके वीज़ा के लगने के जो चांस है वो बहुत बढ़िया हो जाते हैं। तो सही फाइलिंग आपको वीज़ा दिलवा सकती है। साथ में आपका पर्पस ऑफ ट्रैवल जो है वो क्लियर होना चाहिए कि आपका जाने का जो पर्पस है वो क्या है और कितने दिन के लिए आप जा रहे हैं और क्यों ट्रैवल करना चाहते हैं, क्या आप अपने ट्रैवल प्लान को अफोर्ड कर सकते हैं कि नहीं, ये सब चीज़ों का आप ध्यान दे के अपनी फाइलिंग करते हैं तो आपके वीज़ा के चांस जो है वो बहुत बढ़िया हो जाएंगे। तो ये थी अपडेट कनाडा टूरिस्ट वीज़ा के बारे में, और यदि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए सत श्री अकाल।